Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Books and Brain. I hope you guys are doing well, study hard और अपने जितने भी बोर्ड्स के आपके पास दिन बचे हैं उनकी तैयारी आप अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज का हमारा टॉपिक है फोटोसिंथेसिस का पार्ट टू। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था फोटोसिंथेसिस का फर्स्ट पार्ट, जिसमें हमने प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस देखे थे, बट आज के पार्ट में हम उसका मैकेनिज्म देखेंगे, उसमें कौन से लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन कैसे होते हैं उसके बारे में जानेंगे। So let's start with our photosynthesis part two. So उसके बाद आता है मैकेनिज्म ऑफ फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस आपको पता है कि टू स्टेजेस में होती है, एक लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन और एक लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। जो इंडिपेंडेंट रिएक्शन होते हैं उसको केल्विन साइकिल भी बोला जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं लाइट रिएक्शन। लाइट रिएक्शन जो होता है वो थाइलाकॉइड्स में प्रेजेंट होता है। आपको डायग्राम में दिख रहा है कि लाइट रिएक्शन जो है वो थाइलाकॉइड में हो रहे हैं, ठीक है। लाइट एनर्जी प्रेजेंट है वहाँ पे, वाटर जो है वो लाइट रिएक्शंस करके ऑक्सीजन की प्रोडक्शन करती है, ठीक है। ये आपको डायग्राम में दिख रहा है। और यहाँ से एटीपी और एनएडीपीएच जो है वो बनते हैं, ठीक है। और ये मतलब उनको बनाता है, ठीक है। और इसी एनर्जी को एटीपी और एनएडीपीएच की एनर्जी को लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन जो है वो अपने जब प्रोसेस करते हैं उसमें ये इसको यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसको हम केल्विन साइकिल भी बोलते हैं, ठीक है। जो लाइट रिएक्शन है उसमें एटीपी और एनएडीपीएच की प्रोडक्शन होती है और इसी प्रोडक्शन या इसी एनर्जी को लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन या फिर डार्क रिएक्शन जो है वो यूज़ करते हैं ग्लूकोज बनाने के लिए, कन्वर्ट करते हैं वो CO2 को शुगर में, ठीक है। और डार्क रिएक्शन जो होते हैं वो स्ट्रोमा में होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि डार्क रिएक्शन को लाइट डार्क है तो मतलब ये नाइट टाइम में होंगे, नाइट टाइम नहीं, बल्कि डार्क रिएक्शन इनको इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये डायरेक्ट सनलाइट को यूज़ नहीं करते, बल्कि एनर्जी की फॉर्म में सनलाइट जो कि लाइट रिएक्शन से निकली हुई, जैसे एटीपी और एनएडीपीएच की एनर्जी जो निकली है लाइट रिएक्शन की वजह से, उसका यूज़ करते हैं, इसलिए इनको डार्क रिएक्शन बोला जाता है। इसके बाद आता है लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन। इसके बारे में देखते हैं। इन्हीं लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन को लाइट रिएक्शन भी बोला जाता है, which contains photosystem one and photosystem two, ठीक है। तो फोटोसिस्टम वन जो है वो होता है 700 की वेवलेंथ को वो एब्जॉर्ब करता है और जो Photosystem टू है वो 680 नैनोमीटर की वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करता है। आपने देखा है जब भी हम Photosystem वन लिखते हैं तो पी सेवन हंड्रेड लिखते हैं और जब भी हम फोटो सिस्टम सेकंड लिखते हैं तो उसको हम पी सिक्स एटी लिखते हैं, ठीक है। ये इनके मतलब वेवलेंथ के ऊपर हम इनको डिनोट करते हैं, ओके। उसके बाद अकर इन क्लोरोप्लास्ट, ये थाइलाकॉइड्स में प्रेजेंट होते हैं। इनकी जितनी भी लाइट रिएक्शन जो होते हैं उनकी प्रोसेस जो होती है वो थाइलाकॉइड्स में सारी प्रोसेस वहाँ पे होती है, ठीक है। उसके बाद आता है कि यहाँ पे इस रिएक्शन को करने के लिए वाटर की प्रेजेंस होना और लाइट का प्रेजेंट होना, क्योंकि लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है, ये लाइट पे फुल्ली तरह डिपेंडेंट है, ठीक है। तो जितने भी प्रोसेस या जितने भी रिएक्शन होंगे वो लाइट की प्रेजेंस में ही होंगे, ठीक है। और एडिशन ऑफ फॉस्फेट में है, मतलब जब भी ये लाइट रिएक्शन जो लाइट है वो कन्वर्ट करेगी तो प्रोडक्शन करेगी ATP की, ठीक है। जब भी लाइट रिएक्शन वहाँ पे होंगे तो वो वहाँ पे ATP की प्रोडक्शन करेगी, जिसको ATP plus PI, PI क्या है, फॉस्फेट, ठीक है। ये फॉस्फेट को कन्वर्ट करेंगी ATP की, और ATP कौन सी फॉर्म है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोला जाता है इसको, ठीक है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोला जाता है इसको। और ये एक एनर्जी की फॉर्म है जिसको प्लांट्स बाद में अपने मेटाबॉलिक प्रोसेसेस के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है फोटोफॉस्फोराइलेशन। फोटोफॉस्फोराइलेशन मतलब ये इनकी प्रोसेस है, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन में प्रोसेसेस होती हैं, साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। आज हम साइक्लिक और नॉन साइक्लिक प्रोसेस के बारे में ही डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो हमारा केल्विन साइकिल है उसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं साइक्लिक इलेक्ट्रॉन। सो अब हम स्टार्ट करते हैं साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो से। तो आपको पता है साइक्लिक और नॉन साइक्लिक जो है वो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है। तो जितने भी रिएक्शंस यहाँ पे होंगे उनके लिए लाइट की प्रेजेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे Photosystem वन का यूज़ करेंगे, ठीक है, और पी सेवन हंड्रेड जो है वो इस रिएक्शन में यूज़ होगा। प्रोडक्शन ऑफ ATP होगी बिकॉज जितने भी प्रोटोन है वो पंप इनटू ल्यूमन साइड पे वो पंप करेंगे, ठीक है। साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो में जितने भी प्रोटॉन की पंपिंग होगी वो थाइलोकाइड ल्यूमन की तरफ होगी। आप यहाँ डायग्राम में देख रहे हैं कि जितने भी प्रोटॉन की पंपिंग हुई है वो ल्यूमन वाली साइड पे हुई है, और जो वो ये प्रोटीन जो है ये ऊपर जाके ATP के साथ मिलके फिर इन मतलब जितने भी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होंगी उनमें इनका यूज़ होता है, ठीक है। और यहाँ पे ATP की एडीपी और पीआई मिल के जो है वो ATP की फॉर्मेशन करेंगे। और यहाँ पे NADPH की प्रोडक्शन नहीं होती है और ना ही ऑक्सीजन बनता है, क्योंकि NADPH जो है वो एक रेड्यूस फॉर्म है, ठीक है। और जब भी साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है वहाँ पे प्रोटॉन जो है वो पंप कर जाते हैं, बट इलेक्ट्रॉन जो है वो पंपिंग नहीं होती है, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन जो है उनकी पंपिंग नहीं होगी तो वो एक्टिव फॉर्म में ही प्रेजेंट रहेगा। N A D P, N A D P जो है वो एक्टिव फॉर्म में ही प्रेजेंट रहेगा, बट जब हम नॉन साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो देखेंगे तो वहाँ पे ये रेड्यूस फॉर्म में चेंज हो जाएगा। NADP जो है वो NADPH form में चेंज हो जाएगा। आपको पता है NADPH जो है वो एक रेड्यूस फॉर्म है, ठीक है। जब भी वहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है वो पंप आउट हो जाता है तब ये रेड्यूस फॉर्म में मिल बन जाता है, NADPH की फॉर्मेशन वहाँ पे हो जाती है, ठीक है। आप साइक्लिक इलेक्ट्रॉन फ्लो में देख रहे हैं कि cytochrome B six F, B six F जो है वो प्लास्टोसाइनिन में चेंज होके Photosystem 1 जो है उसके बाद फेरोडॉक्सिन और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट जो है वो दोबारा से मिलके इन्हीं प्रोटॉन की पंपिंग के लिए, मतलब थाइलाकॉइड ल्यूमन में इन्हीं प्रोटॉन्स को लेके जाने में ये हेल्प करेगा। और जितने भी ये प्रोसेसेस होती है ये सारी प्रोसेसेस साइक्लिक है, मतलब वापस दोबारा से यही प्रोसेस होती रहेगी एक साइक्लिक फॉर्म में, ठीक है। और ये लाइट एनर्जी जो है वो भी यहाँ पे यूज़ होगी, ATP की प्रोडक्शन होगी, बट NADPH जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं होगा, ऑक्सीजन भी यहाँ पे नहीं बनेगी। I hope guys ये आप अंडरस्टैंड कर रहे होंगे, डायग्राम से आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। उसके बाद आता है नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है। और इसमें दोनों फोटो सिस्टम यूज़ होते हैं, Photosystem 1 एंड 2, मतलब क्लोरोफिल 680 और क्लोरोफिल 700, ठीक है। दोनों का यूज़ होता है, Photosystem 1 भी और Photosystem 2 भी। अगर इसमें आप देखें तो इसमें ATP, बोथ ATP और NADPH molecule are used, मतलब जो एनर्जी आपने देखी थी कि जो एनर्जी Photosystem 1 में साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के टाइम पे बनी थी वो यहाँ पे यूज़ हो रही है, ठीक है। ATP की एनर्जी यहाँ पे यूज़ हो रही है और वहाँ पे NADPH जो था वो सिंथेसाइज नहीं हुआ था, वो यहाँ पे सिंथेसाइज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे वो सिंथेसाइज होगा मतलब वो वहाँ पे एक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट था, यहाँ पे ये एक्टिव फॉर्म जो है वो रिड्यूस्ड फॉर्म में चेंज हो जाएगी।
और आपको मैंने बताया था कि जो रिड्यूस फॉर्म है वो एन ए डी पी एच जो है वो रिड्यूस फॉर्म में होता है, क्योंकि वहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है मतलब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन है वो एक्साइटेड स्टेट से रिड्यूस फॉर्म में चले जाते हैं, ठीक है। और जो यहाँ पे मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन है नॉन साइक्लिक मैनर में, उसमें ये एटीपी को यूज़ करती है, एनर्जी को, एटीपी की एनर्जी को यूज़ करती है, एक्साइटेड स्टेट में लेके गई है। जैसे आप देख रहे हैं टू इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइटेड स्टेट में लेके गई है, ये Photosystem टू से लेके गई है, ठीक है, provided by the photosystem two. और उसके बाद जब ये यहाँ पे आप देख रहे हैं एटीपी प्लस पीआई और एटीपी में एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है और नीचे एनएडीपी जो है वो एनएडीपीएच में चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे टू प्रोटॉन्स जो हैं उनकी वो रिड्यूस फॉर्म में इसको एनएडीपीएच को रिड्यूस फॉर्म में प्रोड्यूस कर रहे हैं, ओके। और उसके बाद यहाँ पे Photosystem वन और Photosystem टू, टू दोनों यूज़ हो रहे हैं, क्योंकि Photosystem टू से जो भी एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन्स जो निकलते हैं वो वापस Photosystem टू में नहीं आते हैं, बल्कि वो जाते हैं Photosystem वन में, ठीक है। और यहाँ पे फोटोलिसिस ऑफ वाटर भी बताइए, आप देखिए डायग्राम में नीचे फोटोलिसिस ऑफ वाटर भी बताया है, जहाँ पे ये वाटर मॉलिक्यूल जो है वो उससे टू इलेक्ट्रॉन्स जो है वो निकल के एक्साइटेड स्टेट में जा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो है वो कंबाइन करते हैं ताकि वाटर मॉलिक्यूल जो है वो स्प्लिटिंग अप हो हो, हो सके और रिड्यूस फॉर्म में N A D P D P को N A D P H में कर सके, ठीक है। ये है नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। अब आपको ये दोनों समझ आ गए होंगे। इसके साथ ही मैं इसका एक और डायग्राम बताऊंगी, वो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं हम। अब ये डायग्राम जो आपको बताया है इसमें दोनों के बारे में बताया है। इसमें मैंने आज आपके साथ केल्विन साइकिल के बारे में डिस्कस नहीं किया है, ये मैं आपसे अगले टॉपिक में डिस्कस करूंगी। बट आज लाइट लाइट रिएक्शन के दोनों जो साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन है वो दोनों रिएक्शन मैंने आपको बता दिया है। अगर आप यहाँ से देखें तो फोटॉन्स मतलब लाइट जो ले रही है, लाइट रिएक्शन में लाइट आ रही है, और यहाँ पे जो नॉन साइक्लिक था वहाँ पे फोटोलिसिस हो रही थी, तो ये फोटोलिसिस का रिएक्शन हो रहा है। और ये जो साइक्लिक था वो थाइलाकॉइड में हो रहे थे, और फोटोफॉस्फोराइलेशन यहाँ से जो एटीपी और एनएडीपीएच जो है वो निकल के केल्विन साइकिल में जा रहा है, ठीक है। और इस एनर्जी को केल्विन साइकिल बाद में यूज़ करती है, डार्क रिएक्शन जो है वो इस एटीपी और एनएडीपीएच की एनर्जी को यूज़ करती है कार्बन फिक्स करने के लिए, ठीक है। ये और वहाँ से फिर CO2 जो है वो कन्वर्ट करती है शुगर में, ठीक है, कन्वर्ट करती है शुगर में। आपको पता है केल्विन साइकिल जो है डार्क रिएक्शन, ये आ, मतलब लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन होता है और ये स्ट्रोमा में होता है, ठीक है। और आप देख रहे हैं जो लाइट रिएक्शन है वो एडीपी एडीपी और पीआई जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है, उसको कन्वर्ट करती है एटीपी के फॉर्मेशन करने में और एनएडीपी जो है वो नॉन साइक्लिक में जाके वहाँ पे फोटोलिसिस ऑफ़ वाटर होता है और वो अपना प्रोटॉन जो स्प्लिट अप होते हैं वहाँ पे तो वहाँ पे एनएडीपी जो है वो एनएडीपीएच को रिड्यूस फॉर्म में प्रोड्यूस करता है, ठीक है? ये आप देख रहे हैं यहाँ वाटर से ऑक्सीजन की फॉर्मेशन हुई है। ये अगर आप लाइट रिएक्शन में देखें तो यहाँ पे साइक्लिक और नॉन साइक्लिक के दोनों रिएक्शंस आपको बताए हैं। नेक्स्ट टॉपिक में मैं आपसे डिस्कस करूँगी केल्विन साइकिल के बारे में। सो गाइज अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। Till then work hard, stay safe. Thank you.